भाई ऐसा क्या करते हैं टॉपर्स जो पांच लाख की भीड़ में कटके सात हजार में भी के टॉप टेन में आते हैं? ऐसा वो क्या करते हैं कि वो टॉप टेन में ऐसे खतरनाक कंपटीशन में अपना नाम बना पाते हैं? जय हिंद एवरीवन, आज मैं बात करने वाला हूं mindset of NDA टॉपर्स। जितने भी टॉपर्स होते हैं बेटा, वो चाहे NDA के हो या किसी भी फील्ड के हो, उनमें कुछ कॉमन सिमिलैरिटीज आप पाओगे, हमेशा पाओगे। आप देख लीजिएगा। पहली चीज, उनका वो कभी भी हरकुलियन टास्क पे भरोसा नहीं रखते। एक इंपॉसिबल एफर्ट कि मैं आज बारह घंटे पढ़ूंगा, मैं पंद्रह घंटे पढ़ूंगा, कभी नहीं। वर्सेस वो हमेशा एक बैलेंस अप्रोच रखते हैं, वो एक हमेशा एक सिस्टमेटिक अप्रोच रखते हैं, वो एक हमेशा ऐसा अप्रोच रखते हैं जिससे वो बैलेंस दिखा पाए। मतलब बैलेंस का मतलब क्या? बैलेंस का मतलब ये कि ये नहीं कि सिर्फ मैथ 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 पढ़ लिया, जी गैट छोड़ दिया। वो एक बैलेंस अप्रोच रखते हैं, मैथ भी पढ़ते हैं, गैट भी पढ़ते हैं। पहला चीज। दूसरा चीज, उनका तुम कभी ये नहीं देखोगे कि इम्बैलेंस टाइम टेबल होता है। इम्बैलेंस टाइम टेबल मतलब क्या कि एक दिन पढ़ लिया छह घंटे, अगले दिन पढ़ाई नहीं, ऐसा नहीं होता। वो डेली पढ़ते हैं और एक प्लान के साथ पढ़ते हैं। तीसरा, जितने भी टॉपर्स हैं, तुम किसी की स्टोरी से लिखना, सब में एक चीज में कॉमन मिलेगी कि उनका एक प्लानर होता है, उनके पास एक प्लानर होता है। वो ऑब्वियसली बहुत सारे टीचर्स को, बहुत सारे ग्रुप्स को, बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज को, ऑफलाइन कोर्सेज को फॉलो करते हैं, पर उनके पास एक प्लानर होता है कि मुझे यहां से ये लेना है बस, और बाकी मुझे अपने आप करना है और ये चीज। तो मतलब सबसे पहले अगर आपको एक topper mindset समझना है तो आपको एक, आपके पास एक प्लानर होना चाहिए जिसको आप, ये आपके ऊपर है। बिकॉज देखो समझिए, कोई भी टीचर, कोई भी कोचिंग, कुछ भी संस्थान आपको जो प्लान देता है वो that is called general plan, वो एक हर एक के लिए लागू होता है। पर जो टॉपर्स होते हैं ना, उनको ये पता होता है कि ये जनरल प्लान है, ये मेरे लिए सिर्फ नहीं है। उन्हें ये पता होता है कि उनके लिए क्या है, वो अपने अकॉर्डिंग प्लान बनाते हैं। चौथी बात, वो एक लॉ फॉलो करते हैं। उसमें क्या होता है कि अगर आप, आप देखो, चाणक्य जी ने एक चीज कही थी कि if you know your strength, if you know your enemy's weakness, तो chances of winning is hundred percent. ये topper जितने होते हैं ना, जाने या अनजाने इसी चीज को फॉलो करते हैं। वो ये देखते हैं कि उन्हें क्या आता है, वो ये देखते हैं कि पेपर में क्या आता है, और फिर इन दोनों को मिलाते हैं और एक अपनी प्रॉपर सिंपल सी स्ट्रैटेजी बनाते हैं और उसे कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करते हैं। क्या बोला मैंने? कंसिस्टेंसी के साथ। बट अनफॉर्चुनेटली जो बाकी लोग होते हैं वो इस चीज को नहीं फॉलो कर पाते। एक और सबसे जरूरी बात, जो ये बच्चे टॉपर्स होते हैं ना, इनमें एक चीज कॉमन होती है कि ये बहुत ही मतलब पढ़ाई के साथ साथ जितना ये पढ़ते हैं ना, उतना ये मॉक टेस्ट पे भी फोकस करते हैं, ये रिजल्ट्स पे फोकस करते हैं, ये एनालिसिस पे फोकस करते हैं। तो अगर आपको भी NDA टॉप करना है तो इन सब चीज़ों पे ध्यान देना है, स्पेशली मॉक टेस्ट कि पढ़ाई करना है अच्छी बात है, पर पढ़ाई के साथ साथ मॉक टेस्ट देकर अपनी एनालिसिस भी करनी है कि हम कितने पानी में हैं। तो अगर इन सब चीज़ों को आपने भी फॉलो कर लिया तो यकीनन एक दिन आपका भी नाम NDA टॉपर्स में जरूर होगा।